आज मैं इस वीडियो में आपको जनरेटर के बारे में पुल इन्फॉर्मिशन बताऊंगा यह आप देख सकते हो महिंद्रा पास्वपी चत्तर पी यह जनरेटर चल रहा है यह जो जनरेटर है वो 25 कवी का है मैं आपको प्लेट देखा देता हूँ उसकर यह आप देख सकते हूँ इस पर सारी इन्फॉर्मिशन दिये है उन्होंने और यह जो है वो फुल कॉपर वाइंडिक आती है इसमें यह परले का है 100 परसेंट कॉपर वाइंडिंग यह जो 25 कवी का जनरेटर है उस पर हम 10 HP तक की मोटर आरम से चला सकते है और उसके उपर भी थोड़ा होतो चल जाता है लेकिन ट्रैक्टर थोड़ा सा फिर ज्यादा मोटर होतो ट्रैक्टर दब जाता है लोड आता है ट्रैक्टर पर ज्यादा एच्पी के मोटर होने से और टेन एच्पी तक आप आराम से चला सकते हो मैं आपको एक बार अच्छे से जनरेटर भी का दिता हूँ या आप देख सकते हो यह गेर बॉक्से या पर ओईल लेवल टिपाटा है हो या प्यास हमें इस मशनरी वाले से लिया है महारास्प्रा में है या आप देख सकते हो उनका नमबर भी इस पर दिया है उनोंने अब हम माईलेज की बात करते हैं ट्रेक्टर के यह जो महिंद्रा है 45 HP का है तो यह 3 लिटर पर आउर लेता है मतलब एक गंटे के लिए तीन लिटर इसको डिजल लगता है और अगर ज्यादा लोड हो इस पर तो वो तीन लिटर से ज्यादा डिजल लेगा अब मैं आपको RPM कितने रखने है और गियर कौन सा लगाना है और देखा देता हूँ यह आप देख सकते हो RPM और लोगियर पर यह चल्का है आप इसकी आवाद से ही अंदाजा लगा सकते हो 10 HP की मोटर ही कितना इस पर लोड देती है 1500 RPM लगबग यह RPM इसके ड्रॉप हो रहे है मैं आपको एक बार मोटर दिखा देता हूँ 10 HP की है वो यह आप देख सकते हो यह मोटर चल रही है बाकि सब बंद है 10 HP की है यह महराष्टर गवर्मेंट ने अभी लाइट किसनों की जो पंप की लाइट होती वो पट कर दी है इसलिए हमें यह करना पड़ रहा है अब मैं आपको घर जाकर दिखाता हूँ कि 10 HP की मोटर ट्रेक्टर जनरेटर पे कितना पानी निकलती है अभी लगब एक गंटा हो चुका है इसे चालो करके यहाँ आपको ट्रेक्टर का टेम्परिचर दिखा देता हूँ ज्यादा दूप नहीं है कितना गरम हुआ है देखते हैं आपने देता होगा ज्यादा कुछ गरम नहीं हुआ है आपको पुछ सकते हो और हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेर जरू करोंगा देखते हैं जाना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जाना थैंक यू वीडियो देखनी की तो